Hello guys, good morning, this is Praveen. और आज जो हम बात करेंगे ये एक इंट्रोडक्शन टॉपिक है Computing and Informatics का। ये AMIE का एक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट और कम्प्लेक्स सब्जेक्ट है। और कम्प्लेक्स सब्जेक्ट कहने का मेरा मेन मोटिव ये है कि Computing Informatics एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर चार या पांच सब्जेक्ट का मिक्सचर्स है। और कभी भी हम आ, किसी टॉपिक को पढ़ते हैं तो किसी एक आ, अगर सिलेबस हो और उस पर हम ज़्यादा गहराई तक जाए तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन Computing में ऐसा नहीं है। Computing में अगर एक टॉपिक को पकड़ के गहराई में जाते हैं तो वो पूरे सिलेबस का मात्र फिफ्टीन परसेंट भी नहीं कवर होगा आपका। फॉर एग्जांपल Computing में सबसे पहला जो सिलेबस में दिया गया है वो C and C plus plus दिया गया है। क्या दिया गया है? अगर हम Computing को दो ग्रुप में बांट दें, ग्रुप ए और ग्रुप बी, जैसा आपके सिलेबस में दिया गया है, तो ग्रुप ए का अगर हम पहला टॉपिक लेते हैं तो ये सी और सी प्लस प्लस की बात करती है। तो सी और सी प्लस प्लस एक बहुत लेंदी सब्जेक्ट होता है। अगर आप नॉर्मल बीटेक करते हैं तो वहाँ पे सी और सी प्लस प्लस को पढ़ने के लिए दो सेमेस्टर में दो बुक कवर करना पड़ता है। एक में आपका बेसिक सी होता है और एक में एडवांस सी होता है। तो अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ते हैं तो बेसिक पढ़ते हैं और थर्ड में जाकर पढ़ते हैं, रेगुलर बीटेक की हम बात कर रहे हैं, तो सी प्लस प्लस एडवांस पढ़ते हैं। लेकिन आपके सब्जेक्ट में क्या है कि ये बेसिक से एडवांस लेवल तक का प्रोग्रामिंग आपके सेक्शन ए में ही आ जाता है। और दूसरा डिफिकल्टी इसमें यह है कि सी और सी प्लस प्लस में जब भी कोई क्वेश्चन पूछता है तो वो थ्योरी नहीं पूछता, या तो वो प्रोग्रामिंग पूछेगा, या इसका फ्लो चार्ट पूछ देगा, या इसका एल्गोरिदम पूछ देगा। इसमें तीन ही टॉपिक मेन है, प्रोग्रामिंग, फ्लो चार्ट और एल्गोरिदम। और ये तीनों तभी बनेगा जब इसका प्रोग्रामिंग आपको करने आ रहा हो। ऐसा नहीं कि वो थ्योरेटिकल है, वो दोनों जो सॉल्यूशंस है क्वेश्चंस का, वो दोनों सॉल्यूशंस प्रोग्रामिंग के बेस पे ही बनेगा। इसका साफ साफ मतलब ये हुआ कि जब तक आपको उस क्वेश्चंस का प्रोग्रामिंग नहीं आएगा तो आप क्वेश्चंस को नहीं पकड़ पाइएगा। और ये डिप्लोमा लेवल पे या डिप्लोमा के बिलो हम पढ़ते हैं सिक्स सेमेस्टर में, तो उसमें इसका बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं हो पाता, तो इसलिए हमें ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होता है। और आप में क्या है कि सिर्फ एक इसको एक टॉपिक बना के दे दिया गया है, लेकिन अब टॉपिक के अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो बहुत हाई लेवल तक क्वेश्चन पूछता है, इसलिए सी और सी प्लस प्लस थोड़ा सा डिफिकल्ट है स्टूडेंट्स के लिए। और यही एक टॉपिक है जो स्टूडेंट को आ, पास नहीं होने में सबसे बड़ा जो रोल है वो इसी का है। तो इसको अच्छे से पढ़ने के लिए एक बहुत ही मैच्योर फैकल्टी की चाहिए आवश्यकता है आप लोगों को, क्योंकि जब तक वो फैकल्टी मैच्योर नहीं होगा आपको इजीली समझा नहीं पाएगा कि प्रोग्रामिंग कैसे करना है, क्योंकि आपके लिए टाइम बहुत कम है और ये बहुत ज़्यादा वास्ट सिलेबस है। तो आपको इजी बना के पढ़ाना ये थोड़ा सा डिफ़िकल्टी है इसमें पढ़ाने में, तभी कुछ बहुत बड़ा संभव नहीं है। लोग बहुत अच्छे स्टूडेंट पास हो रहे हैं हमारे यहाँ से। तो हम लोग अपने कोचिंग में Modulation Institute में, अ, दो हज़ार, टू थाउजेंड फोर्टीन से ही क्लास दे रहे हैं ऑनलाइन। तो उस समय का जो प्रोग्रामिंग था और अभी का है सब अपडेट किया जा रहा है और सारे जो, अ, टीचर्स हैं, सारे जो फैकल्टी है वो एक्सपर्ट है उस टॉपिक के, तो उसी फैकल्टी से हम लोग क्लास, अ, रिकॉर्डिंग करवाते हैं। तो Computing Informatics में, अ, मेरा स्पेशलिस्ट है, अ, Electronics and Communications ब्रांच में। तो हम इसमें से ग्रुप बी का एक टॉपिक, अ, हम पढ़ाते हैं, अ, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हम बताएंगे और वो हम कहाँ पे आपका आएंगे। तो जैसे ग्रुप ए में सी और सी प्लस प्लस है, तो Devansh Raghav sir computing, अ, कंप्यूटर के, अ, बेस, बेसिक ग्राउंड से उसी से आते हैं, बैकग्राउंड से आते हैं, तो इसलिए वो सर यहाँ पे क्लास लिए हैं। तो बता दिया आपको सी और सी प्लस प्लस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट आता है आपका डाटाबेस मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी, DBMT। DBMT भी एक, अ, बहुत लेंदी सब्जेक्ट होता है। डाटाबेस मैनेजमेंट एक सिस्टम होता है, यहाँ पे एक टेक्नोलॉजी दिया गया है, तो इसका एक अलग टॉपिक है, इसका एक अलग बुक आती है बीटेक में, वो बुक भी यहाँ पे मर्ज कर दिया गया है। फिर तीसरा आपका आता है इसमें कंप्यूटर नेटवर्क, एक ये बुक है। अब ये एक अलग स्पेशल बुक होता है जिसको यहाँ पे टॉपिक बना के दे दिया गया है। इसके अंदर हमें लैन मैन, टीसीपी आईपी ये सब पढ़ना होता है, टोपोलॉजी पढ़ना होता है। आप अगर, अ, सिलेबस ध्यान से देखे होंगे तो ये तीनों टॉपिक ग्रुप ए के अंदर है और ये तीनों टॉपिक नहीं तीनों बुक है, और ये तीनों बुक एक अपने में एक, अ, एक अच्छा स्थान रखता है एक टॉपिक के अंदर में, और ये तीनों बुक को मर्ज करके आपके ग्रुप ए के अंदर सिलेबस दिया गया है। ठीक है, अब ग्रुप बी की बात करें, ग्रुप बी में सबसे पहले आपको कंप्यूटर बेसिक या बेसिक कंप्यूटर बोल सकते हैं। ये एक बेसिक कंप्यूटर है जो कि सबसे, अगर Computing Informatics के सबसे आसान टॉपिक की बात करें तो कि यही आसान टॉपिक है, अ, जिसमें बेसिक कंप्यूटर के अंदर में जनरेशन्स दे दिया गया है, वो सब टॉपिक है। उसके बाद आपका आता है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, इसके बाद आपका आता है जनरेशन, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, यानी वन टू थ्री यहाँ पे है तो फोर फाइव सिक्स यहाँ पे है, यानी टोटल छः टॉपिक को मर्ज करके एक आपका बुक बनाया गया है Computing एंड Informatics. ये आपका एक सब्जेक्ट है। अगर आपका ये छह सब्जेक्ट पे पकड़ होता है तब आपका AMIE का एक बुक पे पकड़ हो रही है, और वो भी आ, सिर्फ एक एग्जाम तीन घंटे के अंदर ये छह टॉपिक के सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर जवाब लिखना है आपको। लेकिन इसमें एक सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें हमें ऑप्शंस मिलते हैं, कुछ क्वेश्चंस दो करने होते हैं और दो क्वेश्चंस हमें ऑप्शनल होते हैं, जो चार में से कोई दो कर सकते हैं। ये सबसे अच्छी बात है। तो अब अगर हम इसके अंदर डीप जाएंगे, जो हमारा स्पेसिफिक, जो हमारा स्पेशलाइजेशन है वो हमारा ये पाँच नंबर में है, क्योंकि हमारा डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशंस में हमारा बीटेक और एमटेक है, तो हम ये टॉपिक डील करेंगे आपके लिए। और बाकी टॉपिक दो हज़ार फोर्टीन में हम खुद लिए थे, उसके बाद जब इसको अपडेट किए गए, अपडेट किए हैं तो उसमें हम देवांश राघव सर को आए इसमें, वो भी बहुत अच्छे टीचर्स है, क्योंकि उनका कंप्यूटर साइंस में बीटेक एमटेक है और काफ़ी अच्छे लेक्चर भी है, वो अलग क्लास लेते भी हैं। तो ये टॉपिक वो क्लास लिए हैं ताकि आप लोगों के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल हो, क्योंकि एक चीज़ देखा जाता है कि क्वालिटी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है और वो क्वालिटी Modulation टीम काफ़ी अच्छे से ध्यान रखती है। तो उसका अपडेट तो जो है ये सब अपडेट किया गया है और ये काफ़ी अच्छा है आप लोगों के लिए कि जब भी कोई टॉपिक पढ़े तो वो टॉपिक हमारे लिए एक एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है कि जो टॉपिक पढ़े उसे एग्जाम में जो पूछे वो बन जाए हमसे, और वो भी ईजी तरीके से, तो वो आपको बन जाएगा। ठीक है, तो आज का जो हम क्लास लेंगे, एक चीज़ आपको पता ही होगा, सेक्शन ए ग्रुप ए से 40 मार्क्स का क्वेश्चंस लॉन्ग में आता है और यहाँ से भी 40 मार्क्स का लॉन्ग में आता है। और जो सी ग्रुप है, ये सी ग्रुप में ए और बी दोनों मर्ज करके 20 मार्क्स क्वेश्चंस आता है। ये एक बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होगा। ये सबसे ज़्यादा आसान होता है नंबर लाने के लिए। आपका यहाँ पे एक से लेके दस क्वेश्चंस होगा और ये दसों क्वेश्चंस टू टू मार्क्स का होगा, तो टोटल आपका बीस मार्क्स बन जाएगा। ये बीस मार्क्स लाना बहुत ही ईजी है, बस टॉपिक का इंट्रोडक्शन पता होगा तो आप यहाँ से बीस नंबर आसानी से ला सकते हैं। और ग्रुप ए और ग्रुप बी थोड़ा सा कंसस होकर पढ़ना पड़ेगा, और वो कैसे पढ़ना है हम आपको टॉपिक में ही बताते जाएंगे कि जैसे हम जो टॉपिक का क्लास स्टार्ट होगा उस टॉपिक में ही जो क्वेश्चंस पिछले तेरह साल में, तेरह साल इसका मतलब हुआ कि छब्बीस सेमेस्टर में जो क्वेश्चंस पूछा गया है वो क्वेश्चंस का डिस्कस उसी जगह पे हो जाएगा। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि मार्केट में ऐसी कोई बुक नहीं है जो क्वेश्चंस अच्छे से डील किया हो क्वेश्चंस बैंक में।
क्योंकि आ, ये सारे टॉपिक किसी एक बुक में तो कवर होता ही नहीं है। एक दो कोचिंग्स हैं जो इसका नोट्स मार्केट में आ रही है, वो लोग भेजते हैं, लेकिन सारा जो आ, इसका जो कंटेंट है उस नोटबुक में वो सब कॉपी पेस्ट है, जो कि स्टूडेंट के लिए कोई मतलब ही नहीं बनता उसको पढ़ने से। आप इंटरनेट से कॉपी करके जब पेस्ट कर दिया जाए तो वो क्या मतलब बनता है। तो स्टूडेंट को अपने लैंग्वेज में लिखना ज़रूरी है एग्जाम में, और वो तब होगा जब आप उसको समझ के लिखिएगा, क्योंकि साइंस रट्टा मारने का चीज़ है नहीं। तो ये चीज़ हम आपको क्लास लेंगे, अभी आगे बताएंगे कि आंसर्स एग्जाम में कहाँ से पूछे जाते हैं और कहाँ से बनता है, क्योंकि क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो सिंपल एक टॉपिक से पूछेगा और टॉपिक ऐसा होगा जो इसके अंदर में है। हम जब क्वेश्चन पढ़ ही लेंगे तो लिखना क्या दिक्कत है। तो ये कैसे लिखना है, क्योंकि हर क्वेश्चन का एक फ्रेम होता है और फ्रेमिंग में क्वेश्चन लिखते हैं तो एग्जामिनर अच्छा नंबर देगा आपको, ठीक है। तो हम अब आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट हम करेंगे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, और जो भी टॉपिक स्टार्ट करेंगे उस टॉपिक में जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी तक उस क्वेश्चंस का डिस्कस हम वही कर लेंगे, ताकि आपको एक अंदाज़ा मिलता जाए कि AMIE के क्वेश्चंस कैसा पूछा जाता है और उसको एग्जाम में जब लिखना हो, एक्सप्लेन करना हो तो किस तरीके से करना है। बहुत स्टूडेंट का ये होता है, पढ़ तो लेते हैं, नॉलेज हो जाता है वो चीज़ का, लेकिन जब कॉपी में लिखना होता है तो वो कंटेंट का जो डिलीवरी करना होता है, उसमें डिलीवर जो हम कंटेंट करते हैं वो तरीके से नहीं कर पाते, उसको कोई फ्रेम नहीं रख पाते। तो एग्जामिनर जो है वो जो क्वेश्चंस चेक करने वाले होते हैं, आंसर शीट जो चेक करते हैं, वो सब बड़े एक्सपर्ट होते हैं, वो हर चीज़ों का ध्यान रखते हैं कि स्टूडेंट क्वेश्चंस कितने तरीके से लिखा है। अगर टेन मार्क्स का क्वेश्चन है तो उसमें क्या क्या जाएगा, अगर सेम क्वेश्चन पाँच मार्क्स में पूछा जा रहा है, फाइव मार्क्स में, तो उसका आंसर कितना पेज में होगा, कितना कंटेंट डिलीवर करना है, ये चीज़ बच्चा नहीं कर पाता। अब जैसे हम आपसे एक सिंपल पूछ ले कि एक्सप्लेन लॉजिक गेट, और पूछते दो मार्क्स में, तो उसका आंसर क्या होगा। एक्सप्लेन लॉजिक गेट पूछते फाइव मार्क्स में, तो आंसर क्या होगा। एक्सप्लेन लॉजिक गेट और पूछते टेन मार्क्स में। क्वेश्चन सेम है, बस मार्क्स का अंतर है। तो हमें मार्क्स के साथ हमें डिसाइड करना है कि कंटेंट कितना डिलीवर करना है इस क्वेश्चन वाले में। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन एक है तो आंसर सबका एक ही होगा, ऐसा नहीं होता। एग्जामिनर ये चाहता है कि आप खुद डिसाइड करो कि हम जो मार्क्स आपको दे रहे हैं उसके अकॉर्डिंग कितना कंटेंट उसमें लिखना चाहिए। तो सबसे जो बड़ा प्रॉब्लम है एक यहाँ पर भी सेकेंड स्टेज पे, पहला तो नॉलेज का है, दूसरा फ्रेम का है। बहुत बच्चे हमें ये भी कॉल करते हैं कि सर हमें अच्छे से एग्जाम गया है, आ, सारे क्वेश्चन हम करके आए हैं पर मार्क्स नहीं मिला, हम फेल कर गए, ग्रुप आ, ये आपका डी ग्रेड आ गया, सी ग्रेड आ गया या ई ग्रेड आ गया। तो उसका एक ही रीज़न है कि आपका कंटेंट जो डिलीवर किए हैं आप आंसर शीट पे वो फ्रेम में नहीं किए हैं, या आपका जो लैंग्वेज है या आप रट्टा मारे हैं और सेम को कॉपी पेस्ट कर दिए हैं। ऐसा एग्जाम में नहीं होता। आप एग्जाम को कैसे लिखते हो ये एग्जामिनर एक सेकंड में जज कर लेगा। कॉपी जब उसके सामने आता है, जब वो तीन चार पेज पलट के देख लेगा, आपकी क्वालिटी को जज कर लेगा कि आप कितना कंटेंट डिलीवर किए हो, तो उसी से एग्जामिनर अंदाज़ा लगा लेता है। तो उसको बीट करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जब हम क्वेश्चंस को बनाएं, आप ये भी फ्रेम करो, ये मान के चलो हर समय कि यदि ये क्वेश्चन पूछेगा दो मार्क्स में तो हम क्या लिखेंगे, यदि ये पूछेगा चार मार्क्स में तो हम क्या लिखेंगे। ये खुद आप डिसाइड करो पढ़ते वक्त में ही। ऐसा नहीं कि हम पढ़ाई कर रहे हैं तो सिर्फ पढ़ रहे हैं, कोई मतलब नहीं बनता कि कैसा पूछेगा नहीं पूछेगा, ये सोचना आपका काम है। यदि आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना शुरू कर दीजिएगा तो आपको एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता। ऐसे स्टूडेंट हैं हमारे पास में जो एट्टी नाइन्टी परसेंट नंबर लाते हैं इसमें। तो इसमें क्या ऐसे बच्चे वो क्या करते हैं, उनका कंटेंट डिलीवर का तरीका अच्छा होता है। तो ये आपसे रिक्वेस्ट हमारा है कि जब भी टॉपिक पढ़ें उस टॉपिक को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि ये टॉपिक से कितना क्वेश्चन अभी तक पूछा गया है और क्वेश्चन कितने मार्क्स का होता है। जैसे हम अब एक टॉपिक नाम लेते हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो डीई बहुत आसान होता है आपका। आसान कैसे है, ग्रुप बी में अगर आपको दो क्वेश्चंस पूरे करने हैं तो सिर्फ डिजिटल अकेला काफ़ी है, आ, क्योंकि हम ये 40 मार्क्स यहाँ से और 10 मार्क्स यहाँ से, 50 मार्क्स है। हम आपको गारंटी देते हैं कि अगर आप डिजिटल पढ़ लेते हैं तो 35 से 40 मार्क्स आप सिर्फ ग्रुप बी से ला सकते हैं, सिर्फ एक टॉपिक से। ये छोड़ दीजिए, ये छोड़ दीजिए, ये तो बहुत ईजी है और ये भी ईजी है, ये आप खुद से कर सकते हैं। ये दोनों टॉपिक थोड़ा सा हम गाइड कर देंगे। ये बेसिक कंप्यूटर है और ये जनरेशन्स है। जनरेशन्स में पांच जनरेशन अभी तक हुआ है कंप्यूटर का, तो वो पांचों जनरेशन में कभी पूछा पूछा जाता, कभी नहीं पूछता है। आपका ये टॉपिक है टेक्निकल, ये टॉपिक अगर आप पढ़ लेते हैं तो 35 से 40 मार्क्स गारंटी हम देंगे कि यहाँ से आपको आ जाएगा और एग्जाम में अच्छे नंबर से आप पास हो जाओगे। पैंतीस चालीस यहाँ से और यहाँ से पाँच नंबर, यहाँ से मान लीजिए पाँच छः नंबर, तो आपका फिफ्टी मार्क्स तो यहीं से पूरा हो जा रहा है। तो ये बहुत सिंपल है। अगर आप एग्जाम में ग्रुप बी और ग्रुप सी मिला के अगर पचास साठ नंबर ले आते हो तो ग्रुप ए तो मेरा प्लस प्लस पॉइंट है ना। तो एक स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई करो तो सबसे आसान है। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं, पूरे ग्रुप बी से चार क्वेश्चन पूछा जाएगा तो दो क्वेश्चन डिजिटल से रहेगा और एक बेसिक से रहेगा, या नहीं भी हो सकता है, या जनरेशन से रहेगा। बेसिक से चांस कम होता है, जनरेशन से चांस ज़्यादा होता है। जनरेशन और डिजिटल मिला के चार क्वेश्चन देगा, जिसमें से दो मैक्सिमम मतलब मिनिमम दो तो रहेगा ही रहेगा। तो जब दो रहेगा यहाँ पे तो मेरा आसान काम आसान हो गया। अगर हम डिजिटल अच्छे से पढ़ लेते हैं तो ग्रुप भी कवर कर लिए हम, क्योंकि दो छोड़ना भी होता है। ठीक है, थोड़ा सा हम आपको एक्सप्लेन करते हैं, फिर नेक्स्ट जो लेक्चर है उसमें हम अच्छे से पढ़ेंगे एक लेक्चर को।
जैसे हम एक टॉपिक है हमारा, जो कल का क्लास होगा वो क्लास हमारा लॉजिक गेट का है और लॉजिक गेट को हम अच्छे से पढ़ेंगे। और लॉजिक गेट हर साल यानी हर सेमेस्टर में मिनिमम टेन मार्क्स का आता है। क्या टॉपिक का नाम है? लॉजिक गेट। आपको अच्छे से पता है कितने गेट होते हैं? टोटल सात गेट होते हैं। Not gate, OR gate, AND gate, NOR gate, NAND gate, sorry XOR gate और एक्सनॉर गेट। ये सात गेट होते हैं टोटल। ये सात गेट को अगर हम कैटेगराइज कर दे तो ये तीन को हम एक साथ कर दे, ये दो को हम एक साथ कर दे और ये दो को हम एक साथ कर दे, ठीक है। इसको हम बोलते हैं फंडामेंटल गेट, इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल गेट, इसको बोलते हैं मैथमेटिकल सर्किट बोल सकते हैं, कंपैरेटर, कोड जनरेटर सब इसको बोलते हैं। इसको अरिथमेटिक बोल सकते हैं, अरिथमेटिक लॉजिक गेट। इसका बहुत सारा नाम है, इसको कंपैरेटर, कोड जनरेटर, इसको सब बोल सकते हैं। काहे बोलते हैं हम आगे पढ़ेंगे। कंपैरेटर बोलते हैं इसको। आपके एग्जाम में ये जो चार गेट है ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप ग्रुप सी की बात करें तो सिर्फ अगर आपको ये चीज़ पता हो गया ना किसको क्या बोलते हैं, इसी से दो दो मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। क्या पूछेगा? तीन चार ऑप्शन दे देगा और पूछेगा इसमें से कौन गेट यूनिवर्सल गेट होता है, उसमें से एक टिक करना है। आपको पता चल गया कि नॉर गेट और नैंड गेट को यूनिवर्सल गेट बोलते हैं। बस इतना नॉलेज से दो मार्क्स आपका एग्जाम में कंप्लीट हो गया। क्लियर है? तो नॉर गेट और नैंड गेट के इतने जानकारी होने से बस आपका नंबर सिक्योर हो रहा है एग्जाम में। फिर आता है इसका ट्रूथ टेबल। नॉर गेट कब वन देता है, कब जीरो आउटपुट देता है। एक्सॉर गेट, इग्नोर गेट। सिर्फ ट्रूथ टेबल याद होने से आपका ग्रुप सी में चार नंबर आपका फिक्स हो जाएगा। अगर सिर्फ इतना याद है ग्रुप ये चारों का एक, एक जो इसका आपका ट्रूथ टेबल, इसका लॉजिक डायग्राम अगर याद हो जाता है तो आपका ग्रुप सी और ग्रुप ये, ये दोनों में टेन मार्क्स फिक्स है। सिर्फ लॉजिक गेट से हम टेन मार्क्स एग्जाम में ला सकते हैं।
तो ये कितना आसान है, बस एक टॉपिक पढ़े और टेन मार्क्स हमारा सिक्योर है। इसी में अगर हम आपको नंबर सिस्टम ऐड कर दें, इसी में आपका बुलियन अलजेब्रा हम ऐड कर दें, तो ये मतलब काफ़ी इजी होता है और काफ़ी आसान टॉपिक है। यानी आपका Computing Informatics में अगर आपका डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स अगर आप पढ़ाई कर लेते हैं तो आपका 50 परसेंट सिलेब जो मार्क्स है, सिलेबस आपका मात्र 20 परसेंट हो रहा है, लेकिन जो मार्क्स है वो 50 परसेंट तक आ रहा है। तो जो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए हम कम मेहनत पे ज़्यादा मार्क्स लाना है तो ग्रुप बी आपका स्ट्रांग होना ही चाहिए, क्योंकि ग्रुप बी सबसे इजी है as compare to group A. कि ग्रुप ए में हमें तीन बुक पढ़ने हैं और तीनों बुक एक लेंदी है, लेकिन ग्रुप बी में हमें तीन टॉपिक पढ़ने हैं, जिसमें कि पहला है बेसिक कंप्यूटर। तो बहुत ही आसान है, क्या होता है इनपुट, क्या आउटपुट डिवाइस क्या होता है, इनपुट क्या होता है, कीबोर्ड इनपुट है, माउस इनपुट है, तो ये सब क्या होता है, इनपुट डिवाइस है। तो ये सब ऐसा बहुत आसान है जो कि नाइन नाइन टेंथ का बच्चा पढ़ के आता है बेसिक कंप्यूटर क्या होता है। जनरेशन्स, तो पांच जनरेशन्स होते हैं, तो वो सबको पता होता है, नाइन टेंथ के बच्चे पढ़ के आते हैं। अगर आप डिप्लोमा किए हैं तो आपको नॉलेज होगा, अगर नहीं भी होगा एक थोड़ा सा थ्योरी बुक पढ़ लें तब भी नॉलेज हो जाता है, एक आसान तरीका है। और क्लास तो हम लोग लेंगे ही, तो आपको डरने वाली बात नहीं है, वो एक थ्योरी है। जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स होता है ये एक टेक्निकल पेपर है, जो कि एक पढ़ने वाला पेपर होता है, जो टेक्निकल एक बीटेक और एमटेक में पढ़ना होता है, इस पर रिसर्च करना होता है पीएचडी में जाके, तो ये ज़रूरी है। और आप एक टेक्निकल पेपर पढ़ के अगर 50 मार्क्स ला पाते हो तो क्लियर है, ग्रुप ए में से अगर हम एक भी बुक पढ़ लेते हैं बढ़िया से तो सत्तर अस्सी नंबर लाना आसान हो जाता है। हाँ, विदाउट टीचर्स आप नहीं पढ़ पाइएगा, क्योंकि इसका ना कोई प्रॉपर नोट्स मार्केट में है, और अगर सी और सी प्लस प्लस का नोट्स मिल भी जाता है तो बिना कोई समझाए आप नहीं समझ पाओगे, क्योंकि प्रोग्रामिंग करना एक थोड़ा सा अलग होता है, एक लिंक से हट जाता है, क्योंकि प्रोग्रामिंग में एक मैथ को भी ऐड करना पड़ता है, उसका एक अलग लैंग्वेज ही हो जाता है, क्योंकि सी और सी प्लस प्लस एक लैंग्वेज है, उस लैंग्वेज को पहले पढ़ना होगा, फिर उसमें हम टेक्निकल अप्लाई करेंगे, अपना जो आईक्यू लेवल है वो अप्लाई करके हम क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। तो एक फैकल्टी की आवश्यकता पड़ती है। तो जो हमारा नेक्स्ट क्लास होगा वो लॉजिक गेट का होगा, और लॉजिक गेट में तकरीबन तीन क्लास लग जाएंगे। जो क्वेश्चंस मैक्सिमम जो पूछे जाते हैं वो नैंड और नॉट से पूछे जाते हैं। नैंड नॉट गेट को यूनिवर्सल गेट क्यों बोलते हैं, एक क्वेश्चन अच्छा बन जाता है सात आठ मार्क्स का। नैंड गेट को यूनिवर्सल गेट क्यों बोलते हैं, प्रूव कीजिए। ये दो क्वेश्चंस तो आपके एग्जाम में रिपीट ही करते रहता है हर साल। एक तो दो मार्क्स में पूछ लेता है, दो मार्क्स में क्या पूछेगा कि इसमें से कौन नैंड यूनिवर्सल गेट है, टिक करना है, तो आप टिक करने वाले नंबर पे ला, ला सकते हो ग्रुप सी में से। ग्रुप बी में जो पूछेगा क्वेश्चंस में वो पूछेगा why NAND and NOR gate is called universal gate, eight marks question में लिखा रहेगा। अब आठ मार्क्स का क्वेश्चन है, इसका साफ साफ मतलब है कि क्वेश्चन कम से कम तीन से चार पेज में जाएगा। तो चार पेज का कंसेप्ट समझ रहे हैं आप, जब तक इसको अच्छे से डिटेल नहीं करेंगे मार्क्स नहीं मिलेगा। तो वो किस किस स्टेप में करना है वो हम सब थर्ड क्लास में आपका हो जाएगा, क्योंकि आ, एक क्लास इसमें लग जाएगा और एक क्लास सिर्फ नॉर पे लगेगा और एक नैंड पे लगेगा, फिर एक यहाँ पे एक यहाँ पे। थोड़ा क्लास लेंदी होगा, लेकिन जब एक बार क्लास हो जाएगा तो आप ये टेन मार्क्स आप सोच के चलना कि हम जब भी एग्जाम में बैठेंगे तो टेन मार्क्स करके आएंगे और वही करेंगे जो हम यहाँ पे बताए हैं। और आप एक तरह से ये समझ लीजिए कि हम ये पढ़ के जा रहे हैं तो क्वेश्चंस इससे बाहर नहीं आना। आप प्रीवियस क्वेश्चंस ईयर पेपर देख सकते हैं पूरे ईयर का, तो आपको पता चलेगा कि नैंड और नॉर कितना इंपॉर्टेंट है। Why NAND is called universal gate, why NOR is called universal gate, इसको प्रूफ कीजिए, इसको एक्सप्लेन कीजिए। ऐसे क्वेश्चंस मर्ज क्वेश्चंस वही है, बस इसको लैंग्वेज चेंज किया गया है। तो नैंड नॉर नैंड नॉर इसी को रिपीट किया गया है। कभी कभी एक जॉर गेट और एक नॉर गेट का ट्रूथ टेबल पूछा गया है, तो आपको अब क्लियर हो रहा होगा ये चीज़ें हैं। तो फ्रेंड्स बहुत आसान है AMIE पास करना, बस एक कंडीशन है कि आपको बहुत टेक्निकली अच्छे तरीके से पढ़ना है, स्मार्ट वे से पढ़ना है। और स्टार्ट कैसे करना है, जहाँ से हमें पहला ये सिक्योर करना है कि हमें पास होना है। जब पास होने का कंडीशन अगर हम फुलफिल कर लेते हैं, हम तब स्टार्ट करेंगे कि अच्छा मार्क्स कैसे लेके आए। अच्छा मार्क्स लाने के लिए हमें बेसिक प्रोग्रामिंग आना बहुत ज़रूरी है। जब बेसिक प्रोग्रामिंग आपका आ जाएगा तब उसमें हम मैथमेटिकल कंसेप्ट ऐड कर करके कर करके आप प्रोग्रामिंग में ज़्यादा क्या कुछ नहीं पढ़ना है आपको। एक कंट्रोल स्टेटमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसी में हमें ज़्यादा प्रोग्राम पूछा जाता है। फिर आपका एरे है, पॉइंटर है, स्ट्रक्चर्स है, फंक्शंस है, ये चार पांच टॉपिक पढ़ने प्रोग्रामिंग में भी, लेकिन ये चार पांचों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका कंट्रोल स्टेटमेंट है। तो कंट्रोल स्टेटमेंट प्रोग्रामिंग तभी बनेगा जब आपका मैथ में अच्छे से लॉजिक, जैसे आपका कभी कभी पूछ लेता है आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन पूछ लेगा एग्जाम में, तो जब तक मैथ का क्वाड्रेटिक नहीं आएगा तो प्रोग्रामिंग भी नहीं कर सकते आप। तो मैथ का नॉलेज भी ज़रूरी है, वो आ, सर बताए भी हैं, और इससे पहले जब हम पढ़ाते थे तो हम बताए भी, उसमें भी बताए हैं। तो बहुत आसान है प्रोग्रामिंग भी, बस एक बार ध्यान देना पड़ता है। हाँ, लेकिन विदाउट कोचिंग पॉसिबल नहीं है, हम आपको बार बार बता रहे हैं। बहुत बच्चे टाइम अपना ख़राब करते हैं बार बार अटैम्प्ट कर करके कर करके। कई बच्चे हमें ऐसे कॉल करते हैं जिनका एज फोर्टी फोर्टी प्लस होता है कि सर हम कई बार पर एग्ज़ाम दिए, आठों साल मेरा आठ दस साल से पढ़ रहे हैं, रजिस्ट्रेशन मेरा फेल होता है, रजिस्ट्रेशन फिर से करवाते हैं, लेकिन मेरा सेक्शन ए क्वालिफाई नहीं हो पा रहा। उसका एक ही रीज़न है कि इसको बच्चे सोचते हैं कि एक ही तो पेपर है, सोलह क्वेश्चन पढ़ लेंगे, एग्जाम दे देंगे। और सबसे बड़ा रीज़न यही है बच्चे का फेल होने का कि उसको एक बुक समझ के पढ़ते हैं, जो कि ये एक समझिए बच्चा को पता ही नहीं है कि इसके अंदर सिलेबस है क्या। तो आप इसको छः बुक मान के पढ़े और छः बुक में चार बुक पढ़ने वाला है, दो बुक आप खुद भी पढ़ सकते हैं, इतना आप कैपेबल हैं। तो कम से कम ये चार बुक पढ़ने के लिए फैकल्टी चाहिए आपको। और हम लोग पूरे कोर्स का वीडियो लेक्चर्स आपके यहाँ भेज देते हैं, आपके यहाँ सेंड करते हैं, उसका पूरा पीडीएफ फाइल भेजते हैं, जिससे आपको क्या होता है कि घर बैठे जब भी आप कंपनी से फ्री होते हैं, आपको जब भी संडे को टाइम मिलता है, शाम को टाइम मिलता है, कुछ भी हो, जब भी टाइम मिले, जो टॉपिक पर है उस टॉपिक का क्वेश्चंस पूरा पीछे का देख ही लीजिएगा, वो ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि अब पिछले पूरे छः साल में जहाँ तक मेरा अनुभव है, बच्चे वही एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं जो सीरियसली पढ़ते हैं, वीडियो लेक्चर्स देख लेते हैं, उस पर ऊपर पूछे गए क्वेश्चंस को देख लेते हैं और फिर उसको फ्रेम करते हैं कि टू मार्क्स में क्या करना है, सिक्स मार्क्स में क्या करना है, टेन मार्क्स में क्या करना है। उनका नंबर काफ़ी अच्छा होता है। आपको अगर विश्वास नहीं आता है तो हम Modulation कोचिंग का फेसबुक पेज पे हम लोग रिजल्ट पोस्ट करते रहते हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर जो हमारा होगा वो लॉजिक गेट का होगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए कर लीजिए, जब भी वीडियो हम डाल देंगे आपको अपडेट मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि फ्री में बहुत वीडियो अपलोड होते रहता है, तो आप, आपको अगर ऐसा अनुभव है कि आपको जरूरत पड़ेगा तो वो वीडियो आपके सामने आ जाएगा। लॉजिक गेट है, इसमें टोटल जो टॉपिक पढ़ने हैं हमें आ, आपके इसमें डिजिटल, डिजिटल में नंबर सिस्टम, लॉजिक गेट, फिर आपका एक के में पढ़ना पड़ जाता है, फिर आपका सीक्वेंशियल और कॉम्बिनेशनल और रजिस्टर। टोटल छः और सात टॉपिक है जो पढ़ने होते हैं, और छः और सात टॉपिक से आप एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो हम मिलते हैं अगले लेक्चर्स में लॉजिक गेट के साथ, और लॉजिक गेट के बाद नंबर सिस्टम, और उसके बाद हम के मैप, इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। ऐसा नहीं कि जो सिलेबस दिया उसे बढ़ेंगे, क्योंकि एक सीरीज होता है पढ़ने का, तो सीरीज हम स्टार्ट करते हैं लॉजिक गेट से, फिर नंबर सिस्टम से, फिर बुलियन अलजेब्रा आगे बढ़ेंगे, फिर के मैप चलेंगे। ठीक है, तो आज का इतना ही है, कल मिलते हैं। Okay, thank you, bye.